भले ही ये वीडियो थोरा लंबा हो सकता है लेकिन बिल्कुल भी स्कीप मत किजिए अगर आपका पास इंडिया का बारे में दीप नोलेश नहीं है तो इसको सुनने का बात आपका दिमाग खोलने वाला है और एक नया सोच देबलोप होने वाला है तो चलो वीडियो को आने वाला हूँ कि हमारा साथ ऐसा क्यों डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है एक बर इस वीडियो को एन तक देख लीजिए आपको कम्प्लिट हिस्टूरी पता चल जाएगा और मेरा आप सब लोगों को गुजरिस है कि इस वीडियो को अपने लोगों में जरूर शेयर कीजिएगा क्योंकि नोलेच बतने से हम किसी से भी छोटा बड़ा नहीं हो जाएंगे लेकिन हम जहां भी जाए हमारा जिन्दगी बहुत आसान होने वला है सभी लोग अपना अपना राइट एंड यूटिस को जान कर अपना अपना जिम्मेदारी निबाएंगे अगर हमारा सभी सिटिजन का पास राइट नोलेच होता तो हमारा दोनों ब्रादर एंड सिस्टर का कभी मौत नहीं होता इसलिए ग्यान को सारे दुनिया में फेलाना हम सभी के लिए बहुत फैदेमान है और हम सब का जिन्दगी को बहुत आसान कर देने वाला है इसलिए सब लोग सपोर्ट कीजिए I request you आज कुछ न कुछ तो जरूर आप लोग नया सिख कर जाने वाले हो इस वीडियो में जो भी बात बताया गया है उतना ग्यान तो हम सभी नोट इस लोगों का पास होना बहुत जरूरी है नहीं तो आने वाला दिनों में राइट डिसाइशन लेने के लिए हमें बहुत दिकत आने वाला है क्योंकि हमारा रिजिन में इनर लाइन फर्मिट एन आटोनोमा स्टेट का बारे में दिमान चलते रहता है उस वक्क ये जनकरी हमारे लोगों को मजबूत कर देने वाला है हम सोच रहे थे कि मैनलेन इंडिया में रहने वाले हम नोट एस वालों से काफी डेवलोपमेन में और पड़ाय लिखाय में हमसे एडबांस है इसलिए वोग हमसे कही गुना अच्छे होंगे लेकिन हमारा सोच गलात सबीत हुआ एवन दा एडुकेटेट लोग रिशीजम करता है और हमारा सरकार भी हमें बहुत नेगले करता है इसका मतलब क्या है क्या हमारा एडुकेशन सिस्टेम हमें समझाने के लिए फैल हो गया है और या फिर हिंदुस्तान का खास सिस्टेम all the able practice and traditional belief system आप लोगों का दिमाग से अभी तक पुरी तरह से खतम नहीं हुआ है क्या हमारा इंडियन्स लोग जो कितब में लिखा है उसको नहीं मानते है लेकिन जो नहीं लिखा है उसको ही मानते है ये सवल हमारा नोट इस वालों का दिमाग को confuse कर दे रहा है हमें भी एक अच्छा जिन्दगी जीना मन करता है हमेशा से हमारा सरकार भेदभाप and discrimination करके हमारा रीजन में एक basic necessity का सुभीदा को भी बना कर नहीं दिया है जो बाकी state में normal बन चुका है इसलिए हमें कुछ चोटे चोटे चीजों के लिए man lane इंडिया जाना पड़ता है उसका मतलब ये नहीं है कि हम इतना ज्यादा मजबुरी में हैं और आप लोग हमें मार देंगे हमारा लोगों का उपर जितना भी बरा बरा घटना घटता है उस पर सरकार कुछ भी रियक्शन नहीं दिखाने का कारण हमारा विश्वस आप लोगों पर टूट गया है आप लोग हमें जितना भी भेदभाप and discrimination करो हम लोग अपना जगा में हमेशा से self-dependent and self-sufficient लोग है यहाँ पे अभी भी बहुत कम आबादी होने का कारान हमें कुछ भी resources का कमी नहीं है चाहे तो हम mainland India से disconnect होकर भी रहे सकते हैं जो भी हो आने वाला दिनों में हमारा आबादी बढ़ने का साथ साथ हमारा social and economic development भी तेजी से बढ़ने वाला है लेकिन आप लोगों का जगा पे पहले से ही population बढ़ चुका होने का कारान आने वाला दिनों में बहुत दिकत होने वाला है वो दिन ऐसा होगा जब सेंटर गोप्मेन आप लोगों का जमीन को notify करेंगे कि इतना जमीन पर खाना उगाना है इतना जमीन पर oxygen के लिए पेड उगाना है इतना जमीन पर economic development के लिए industry चलाना है और उतना जमीन पर लोगों का घर बसाना है तब आप लोगों का जमीन पर चट पर चट बना कर लोगों को बसाने से भी पेर तक रखने को जगा नहीं होने वाला है उस समय में आप लोग हमारे कम आबादी एरिया में better place और better opportunity धून कर आने वाले हो इसलिए किसी को भी छोटा कमजोर मत समझना क्यूंकि कोई भी condition का कुछ region जरूर होता है अभी हमें चाहे जितना भी कमजोर निकामा बोलो लेकिन एक ना एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि हम भी एक privileged society जरूर बन पाएंगे हमारा देश में क्यूं इतना ज्यादा racism and regionalism फेल रहा है उसका बहुत सारे कारान हो सकता है उसमें से कुछ region को मैं यहाँ पे discuss करूंगा है जैसा खास system all the able practice सायत लोगों का दिमाख से भेदभाब राखने का सोच अभी तक पूरी तरह से खतम नहीं हुआ है दूसरा region politically भी पहले से ही हम पर उतना ध्यान नहीं दिया गया है उसका कारान भी हो सकता है तिसरा region हमारे region less stable होने का कारान सायत हमें आन पर गवार निकामा सुचते होंगे चोठा region हमारे नोट इसके लोग कभी कभी inner line permit and autonomous state देमान करने के लिए फ्रोटेस करते समय में कभी कभी एक या दो मरवारी का गारी जला देते हैं इसलिए वोग counter racism and reverse retaliation करते होंगे लेकिन ये सब तो छोटे छोटे मामला था आप लोगों का जैसा हमने किसी का भी जानतों नहीं ली है ये सब घटना होने का पीछे center government का ही दोस है क्योंकि हमारा region पर बिलकुल धियान नहीं देने का कारान हमेशा से यहां का लोग dissatisfied है अगर हमारा लोगों का बीच में सरकार और प्रसासान से विश्वस उठने लगेगा तो आने वाला दिनों में हमारा देश के लिए काफी हनिकारक हो सकता है क्योंकि ये सब हरकाते करना directly और indirectly हमारा economy का साथ जरूर कुछ न कुछ link और connection हो जाता है एक चंपल के लिए बता दू तो जब सेंटर गॉपमेंट डी मानेटाजेशन एन जी एस्टी बिल लाया था तब लोगों का सेंटीमेंट को कुछ हद तक हर्ट हुआ था और उस समय में लोग स्पेंडिंग करना और किसी भी economic सिस्टेम में investment करना छोड़ दिया था तो उस समय में हमारा economy बहुत ज्यादा down पे चला गया था इसलिए देश की लोगों का सेंटीमेंट को हर्ट करना सरकर के लिए अच्छी बात नहीं है अगर दुनिया में अपना देश को आगे ले चलना है तो सरकर को पता चलना चाहिए कि नोट इस का इतना बरा आबादी को पीछे छोड़ कर दुनिया में कभी आगे नहीं बर सकेंगे और हमारा सरकार का फाइप ट्रिलियोन एकोनोमी बनने का सपना भी कभी पूरा नहीं हो पाएगा हमारा दिल में जितना भी दर घुस गया है उसे जल से जल निकल देना है और पहले की तरह सिचुएशन को नोर्मल कंडिशन में लाना चाहिए हमारा देश दुनिया में सुपर पावर बनने का सपना रखता है लेकिन अपना देश में ही सबसे ज़रूरी चीच यूनिटी एन इंटिग्रिटी चीच का नाम कुछ भी नहीं है तो दोस्तो अभी हम सब मिलकर सोचने और समझने समय आया है में लेन इंडियान्स लोग हमारा उपर सिंस इंडिफेंदेंस 75 साल से ही रूल करके आये हैं लेकिन वे लोग हमें काफी पहले से ही अलक मनते थे इस बात में कोई डाउट नहीं है क्योंकि हमें हिस्टूरी से पता चलता है कि वे लोग हमें अलक सुचने का कारण हमें पीछे छोड़ कर खुद को बहुत आगे ले कर गया है इसको समझने के लिए हम एंसियन हिस्टूरी से सुरू करना होगा नोट इस का पिछड़ने का में कारण पोलिटिकाली यहां पे पहले से ही ध्यान नहीं दिया गया अगर हम एंसियन हिस्टूरी को रिफर करें तो इंडिया में पहले का जमना में सबसे बारा बारा समरजया Jeeso, Chola Empire and Dravidian Empire नोट इस इंडिया से completely disconnected रहा है इसलिए नोट इस-मेंडलेन इंडिया का culture का साथ कभी mix नहीं हो पाया इसलिए यहां का culture मेंडलेन इंडिया से काफी अलग रहा है बाद में यहां पे indigenous culture धीरे-धीरे डेवलोप हुआ और यहां का जितना भी ट्रैबल कल्चर का बीच में कुछ ना कुछ एक दुसरे का सच सिमिलरिटीस है इसलिए हम सब नौट एस का ट्रैबल पोपुलेशन कल्चरली मैनलेन इंडिया से बिलकुल अलग हो गए और बात में यूरोपियान मिशनरिस का इंफुलेंस का वज़ा से भी हम मैनलेन इंडिया का कल्चर से बहुत अलग हो गए इंडेफेंदेंस का बात जब यहां पे नया सरकार बना नौट एस का जगा जमिन एन क्लायमेटिक कंडिशन बहुत दिपिकल होने का कारण और यहां का पोप्लेशन बहुत कम होने का कारण पोलिटिकली यहां पे ज़्यादा ध्यान देना फाइदेमन नहीं समझा इसलिए यहां पे बहुत पहले से ही डेवलोपमेन नहीं होने का कारण यहाँ पे बहुत सारे rebel group निकलने लगा और बहुत सालों तक यहाँ पे ठेरोर एक्टिबिटी एक्टिप होने का कारण कोई भी company या industry यहाँ पे आना दरते थे जो यहाँ पे economic growth ला सकते थे लेकिन अभी फीर से Center Government North East पर ध्यान देना सुरू कर दिया है North East अभी fastest growing region बन चुका है जो पहले politically ignore करके रखने का वज़ा से पिछरा हुआ था अभी फीर से ध्यान देना सुरू कर दिया है और बतया जा रहा है कि North East आने वाला दिनों में बाकी सभी स्टेज से आगे निकल जाने वाला है अभी हमारा सरकार North East पर economic growth लाने के लिए और border security के लिए ready infrastructure बनाने को बहुत सारे पैसे खर्च कर रहा है इस infrastructure बनने का बात यहां पे industry setup करने के लिए अच्छा opportunity होने वाला है यहां पे जितना भी base and number one roads, highways, four land, expressways, railway lines, year connectivity and sea road connectivity यहां पे बन रहा है और यह सभी initiative different scheme और project का अंदर में बनाया जा रहा है जैसा कि कलाधन multi model project, सगल मला project, भारत मला project, उड़ान scheme और North East mega railroad and bridge project इसमें से कोई scheme अंदर construction में है और कुछ scheme ministry का planning process में है सबसे ज्यादा अरुनचल में बनाया जा रहा है due to less density of road over there यह सभी project देश की economy and Chinese aggression को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है लेकिन सबसे ज्यादा यहां का लोगों के लिए benefit होने वाला है इसलिए North East आने वाला दिनों में सभी state से आगे निकलने वाला है तो दोस्तों आप लोगों को पूरा कहनी समझ में आया होगा कि हमारा सरकर future में superpower बनने का सपना रखता है और North East को Chinese aggression से बचाना चाहता है इसलिए यह सब project शुरू किया है लेकिन हमारे लोगों का उपर उनका कितना concern है वो हमें कभी भी नहीं दिखाया है इसलिए हम उन्हें उतना विश्वास नहीं कर सकते हैं तो दोस्तों अभी सब के लिए high time है एक साथ justice के लिए आवाज उठाने का ऐसा मोका फिर कभी नहीं मिलेगा वोगों हमें मारते रहेंगे और हम अभी की तरह कभी भी सबुद जुटा नहीं पाएंगे और future में कोई भी case को इतना high level तक नहीं ले जा सकेंगे future में वोग असानी से हमारा case को दबा देंगे क्योंकि वोग हमें अपना मानता ही नहीं है तो हमें क्यों support करें जब भी उन लोग और हमारा बीच में conflict होगा तो कोई भी हमें बचाने वाला और support करने वाला नहीं है बोलकर हमें पूरी तरह से पता चल चुका है इसलिए note is का सभी भाय बहन लोग हमारा साथ दो आप लोग YouTube पर search करके देखिए कितने सालों से हमारा note is का उपर अत्याचर हो रहा है ये बात किसी को भी उतना मालूम नहीं होगा सयद वैसा ही future में भी होते रहेंगे किसी को भी पता नहीं चलेगा इसलिए अभी हम सब मिल कर सबक सिखा आना चाहिए तक ही ऐसा घटना future में फिर ना हो हम सब note is का tradition and culture एक ही है इसलिए हम सब एक जुट होकर भुराय का उपर लड़ना चाहिए अगर सरकर ही हमारा जान को बेलू नहीं देता है तो हम किस पर भरोसा करके इस देश में जिये हमारा होम मिनिस्टर क्यूं सामुयल एन रोजी संगमा का केस को CBI को देना नहीं चाहता है हमारा सरकर क्यूं आरोपियों को इतना ज्यादा दिफेन कर रहा है ये सवल पूरा note इस पर फिर से उठने लगा है हमारा सरकर autocratic बन चुका है हमारा human rights को कुछ भी बेलू नहीं दिया जा रहा है क्या गरीब कमजोर एन इनोसेन लोगों का जान का कुछ भी बेलू नहीं होता है क्या ये सवल सभी लोग सरकर से पूछ रहा है counter racism and reverse retaliation को हम कभी भी justify नहीं करते हैं क्योंकि हमारा north east वालों भी कोई अच्छा है और कोई भुरा है वैसा ही center India में रहने वाला लोग भी कोई अच्छा है कोई भुरा है लेकिन जब भी violence होता है तो इनोसेन लोगों का ही नुक्सन होता है इसलिए हम सब देशबासी भुराई का एगेंस एक साथ मिलकर ऐसा खरप इनसन को जड़ से उखार कर खतम कर देना चाहिए और हमारा सरकर का भी bad culture बन चुका है मिलने वाला justice को भी हमें नहीं देना चाहता है सरकर का आरोपियों को depend करने का culture बन चुका है अगर हमारा सरकर ही हमें on low pull activities को करके दिखाएंगे तो हम किस पर भरुस्त करे की हमारा भी अच्छा दिन आने वाला है सभी बरा बरा घटना का पीछे सरकर का ही दोस है क्योंकि सरकर ही हमें on low pull काम करना सिखाता है इसलिए हम हमेशा सरकर की आदेश को suspicious नजर से दिखते है इसलिए मैं सभी देशबाशियों को request करता हूँ कि हमारा दोनों brother and sister let Samuel and Roji संगमा का death लोगों का inhuman practice का वज़ा से हुई है इसलिए सब लोगों को मैं हाथ जोड़ कर request करता हूँ कि आगे भी ऐसा घटना किसी भी innocent का साथ हो सकता है इसलिए this is the high time to completely approach the bad culture of our people so please support us and stand with us to give the justice for two of the देशिस person's family जय हिन जय भारत इस वीडियो को अगर कोई अपना चैनल में upload करना चाता है तो कर सकता है लेकिन ओरिजनल वीडियो का चैनल का नाम स्क्रीन पर देना होगा और अपना linguist में बता देना होगा और description में भी link दे देना तक की future में हम कुछ जरूरी बात करना परा तो हम लोगों का साथ जोड सके मैं अपना चैनल स्क्रीन पर नहीं दिखा सकता due to security concern क्योंकि हमारा देश नोट इस वालों के लिए शेप नहीं है अगर हम दिली जाए तो अपना चेहरा रूमल से चुपा कर जाना पड़ता है तो ऐसा कैसा देश है हमें अपना मनने वाला इस वीडियो को देखने के लिए आप सब को ठैंक्स